नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रीना और आप सभी का स्वागत है Reena's kitchen में।
आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाने की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट एकदम खिली खिली खिचड़ी सभी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। आप भी इस तरह से खिचड़ी बनाएंगे तो आपकी खिचड़ी भी एकदम खिली खिली और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं साबूदाने की खिचड़ी। सबसे पहले यहाँ पे मैंने sabudana लिया है। यहाँ पे मैंने बड़े वाले साबूदाने का उपयोग किया है। यहाँ पे मैंने टोटल दो कप sabudana लिया है। आप किसी भी कटोरी या फिर गिलास से मेज़रमेंट ले सकते हैं। अब हमें साबूदाने को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। यहाँ पर मैंने साबूदाने को दो पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। अब हमें साबूदाने को भिगोना है। यहाँ पे मैंने दो कप साबूदाने के लिए एक कप पानी लिया है। अब हम साबूदाने को चार से पाँच घंटे के लिए ढक कर रख देंगे फूलने के लिए। अब यहाँ पे मैंने आधा कप मूंगफली ली है। मूंगफली को हमें मिक्सर में दरदरा पीस लेना है। यहाँ पे मैंने मूंगफली को एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाया है, दरदरा ही रखा है। चार से पाँच घंटे के बाद आप देखेंगे sabudana भी फूल चुका है। बहुत बढ़िया तरीके से sabudana फूल कर तैयार हुआ है। अब हम साबूदाने को स्पून की सहायता से चला लेंगे, ऊपर नीचे कर लेंगे। अब यहाँ पे हम साबूदाने में कुछ इंग्रेडिएंट डालेंगे। यहाँ पे मैंने आधा बड़ा चम्मच उपवास का नमक लिया है, सेंधा नमक लिया है। अब इसमें मैं एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डालूंगी और जो हमने मूंगफली को दरदरा पीस के रखा था उसे भी डाल देंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब हम सभी सामग्रियों को sabudana में बहुत बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें साबूदाने में अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में लगभग तीन बड़े चम्मच देसी घी लिया है। आप चाहें तो मूंगफली का तेल या फिर नारियल का तेल, जो भी आप उपवास में खाना पसंद करते हैं उसका उपयोग कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने थोड़ी मूंगफली ली है। मूंगफली को हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। मूंगफली फ्राई हो चुकी है। अब हम मूंगफली को एक कटोरी में निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम हरी मिर्च डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च डाल सकते हैं। आधा चम्मच जीरा डालेंगे और कुछ कढ़ी पत्ते डालेंगे, मीठी नीम।
तड़के को अच्छी तरह से तैयार कर लेंगे। तड़का तैयार होने के बाद हम इसमें उबले हुए आलू डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के आलू उबाल लिए थे और उसे पीसेस में कट कर लिया है। आप यहाँ पे आलू को मैश करके भी डाल सकते हैं, आप जैसा पसंद करते हैं। आलू अच्छी तरह से भुन चुके हैं। मैंने इसे एक मिनट लगातार चलाते हुए भून लिया है। अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालूँगी। हमने साबूदाने में भी नमक डाला था, इसलिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालिए। अब हमने जो sabudana भिगो कर रखा था उसे डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हमें साबूदाने को अब लगातार एक मिनट तक चलाते हुए एकदम स्लो फ्लेम में भून लेना है। साबूदाने को यदि हम हाई फ्लेम में भूनते हैं तो यह नीचे से बहुत जल्दी चिपकने लगता है, इसलिए हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को स्लो ही रखेंगे। मैंने साबूदाने को एक मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लिया है। अब मैं साबूदाने को ढककर पकाऊंगी। अब यहाँ पे हम साबूदाने को ढक देंगे दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम में। दो मिनट के बाद हम साबूदाने को एक बार फिर से चला लेंगे। आप देख सकते हैं कुछ साबूदाने का कलर चेंज हो चुका है, लेकिन कुछ अभी भी वाइट हैं। हम साबूदाने को अच्छी तरह से एक बार फिर से चला लेंगे और हमें साबूदाने को फिर से दो मिनट के लिए ढककर स्लो फ्लेम में पकाना है, जब तक सभी साबूदाने ट्रांसपेरेंट ना हो जाएं। यहाँ पे मैंने साबूदाने को फिर से दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम में ढक के पका लिया है।
सभी साबूदाने बढ़िया तरीके से पक चुके हैं।
सभी साबूदाने का कलर चेंज हो गया है। बहुत ही बढ़िया खिले खिले साबूदाने बनके तैयार हुए हैं। एक भी दाना आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपका है। अब हमने जो मूंगफली भून कर रखी थी उसे हम ऊपर से डाल देंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, हमारी साबूदाने की एकदम खिली खिली बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट खिचड़ी बनकर तैयार है। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। जय माता दी।